हरिओम, आप लोगों का maya graphics में फिर से स्वागत करते हुए आज क्या है coreldraw में इमेज को आप एक ग्लोइंग आउटलाइन कैसे क्रिएट कर सकते हैं उसके बारे में बताने जा रहा हूँ। तो उसके लिए क्या है, पहले एक इमेज को इंपोर्ट कर लेता हूँ मैं। इधर एम्प्टी स्पेस पे माउस राइट क्लिक करके इसको इंपोर्ट बोलता हूँ। सो अभी देखो इस इमेज को लेता हूँ मैं। अभी ये वाइट बैकग्राउंड है इसके साथ, अभी इधर क्लिक करता हूँ। अभी इसके लिए क्या है, एक रेक्टेंगल लेके ऐसे एक रेक्टेंगल लिया मैंने। अभी इसको क्या है, थोड़ा ग्रे देता हूँ, शिफ्ट पेज डाउन करता हूँ तो ये नीचे की तरफ आ गया। अभी इसको क्या है, इसका आउटलाइन रिमूव करके इसको लॉक कर लेता हूँ मैं। इधर राइट क्लिक करके इसको आप क्या करो, लॉक करो, यानी ये बैकग्राउंड लॉक हुआ है। सो अभी इसको सिलेक्ट रखते हुए इसको मुझे क्या करना है, पहले क्लिप आर्ट कर लेना है, यानी इसका एक आउटलाइन लेना है मुझे। तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, इधर बिटमैप में आता हूँ, आके इधर आपको आउटलाइन ट्रेस में आना है। इधर क्या है, क्लिप आर्ट करके है, इसको क्लिक करता हूँ मैं। अभी देखो ये क्या है, इधर आपको प्रीव्यू दिखा रहा है। अभी देखो इस, इसमें क्या हुआ है, बैकग्राउंड ऐसे रिमूव हुआ है। अभी के लिए मैं क्या करता हूँ, अभी इधर रिमूव बैकग्राउंड कलर करके है, इसको नन रखता हूँ। तो कौन सा भी पोर्शन अभी रिमूव नहीं हुआ है। और इसमें जो डिटेल्स है इसको इंक्रीज कर लेता हूँ मैं। सो यानी हर एक चीज़ इसमें ठीक से आ जाता है। तो अभी इसको अभी मैं क्या करता हूँ, इसको ओके बोल देता हूँ। सो अभी ये क्या हुआ है, एक क्लिप आर्ट हुआ है। अभी इसको इधर साइड में लेता हूँ। अभी ये क्या है, ये ओरिजिनल इमेज है। अभी ये क्या हुआ है, ट्रेस हुआ है। सो इसको अभी मैं क्या करता हूँ, अनग्रुप कर लेता हूँ। कंट्रोल you press करने से क्या होता है, अनग्रुप होता है। सो अनग्रुप करने के बाद अभी इसको एक बार आप डीसेलेक्ट करके इस पोर्शन को आप ड्रैग करो तो देखो अभी ये क्या है, सेपरेट हो गया। अभी इसको डिलीट करता हूँ मैं। सो इतना करने के बाद अभी यहाँ से ऐसे ड्रैग करो, इन सबको सेलेक्ट करता हूँ। सेलेक्ट करके इसको क्या है, एक आउटलाइन क्रिएट करता हूँ मैं। तो उसके लिए भी मैं क्या करता हूँ, इधर क्रिएट बाउंड्री करके है, इसको क्लिक करता हूँ। अभी इसको थोड़ा साइड में लेता हूँ तो देखो अभी ये आपको लाइन दिख रहा है। अभी मैं क्या करता हूँ, ऐसे ड्रैग करके इस पोर्शन को डिलीट करता हूँ। अभी ये लाइन है। सो अभी इस लाइन के अंदर इस इमेज को, जो ओरिजिनल इमेज है, इसको मुझे पावर क्लिप करना है। माउस राइट क्लिक से इसे होल्ड करके ड्रैग करके इसके अंदर छोड़ देता हूँ। अभी इधर क्या है, पावर क्लिप इनसाइड करके है, इसको क्लिक करता हूँ मैं। सो ये पावर क्लिप हुआ है। सो अभी इस पोर्शन को थोड़ा जूम कर लेता हूँ। कंट्रोल को होल्ड करते हुए इधर अंदर की तरफ क्लिक करो आप, तो ये पावर क्लिप ओपन होता है, यानी आप इधर एडिट कर सकते हैं। सो इसको थोड़ा क्या है, ऐसे सेट कर लेता हूँ मैं। सो ये समझ में आ रहा है आपको। अभी मैं क्या करता हूँ, कंट्रोल को होल्ड करते हुए बाहर की तरफ क्लिक करता हूँ तो देखो अभी ये क्या हुआ है, अभी ये पावर क्लिप हो गया। अभी अभी देखो इसको क्या है, एक आउटर ग्लो का इफेक्ट मुझे क्रिएट करना है। तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, इधर कंटूर में आता हूँ, यानी शैडो टूल के अंदर क्या है, कंटूर करके टूल है, इसमें आता हूँ। इसमें आने के बाद इधर प्रॉपर्टी बार में आपको क्या करना है, आउटसाइड करके है, इसको क्लिक करता हूँ मैं, तो आउटसाइड कंटूर आ गया। अभी अभी देखो नंबर ऑफ स्टेप्स आपको दिख रहा है। तो अभी मैं क्या करता हूँ, इसको एक शेड भी देता हूँ मैं। अभी देखो ये क्या है, कंटूर का जो फिल है, ये आउटलाइन तो ब्लैक ही है। सो अभी मैं फिल में क्या करता हूँ, इसको एक कौन सा भी एक लाइट शेड देता हूँ।
आप एक शेड दे दो इसको। अभी देखो ये नहीं दिखा रहा है आपको। अभी एक बार आप क्या करो, इधर आके इधर वाइट कलर फिल करता हूँ, यानी जो आपने ये आउटलाइन क्रिएट किया है उसमें फिल नहीं है। तो अभी मैं इधर वाइट फिल करता हूँ तो देखो अभी ऐसा आ गया है ये। अभी देखो ये जो बैकग्राउंड है इसको लॉक करके रखा है हमने, इसके ऊपर राइट क्लिक करके अनलॉक बोलता हूँ। अभी इसको क्या है ब्लैक शेड देता हूँ, देके इसको फिर से आप क्या करो राइट क्लिक करके इसको आप इधर लॉक कर लो आप, तो ये लॉक हुआ है अभी। अभी देखो इसमें क्या है, इस पोर्शन में आता हूँ। अभी ये जो कंटूर हुआ है इसको एक बार क्लिक करता हूँ। क्लिक करके अभी मुझे क्या करना है, इसमें कुछ कलर चेंजेस करना है, तो यहाँ पे आता हूँ। इसको क्लिक करके आप क्या करो, इसको आप थोड़ा डार्क कर लेता हूँ, यानी ब्लैक शेड दिया मैंने, सो डार्क हुआ है, जैसे इधर मर्ज हुआ है ऐसा लग रहा है आपको। अभी इन ये जो स्टेप्स है इसमें साइजेस में मुझे कुछ चेंजेस करना है, तो इसके लिए अभी मैं ऑब्जेक्ट एंड कलर एक्सेलरेशन करके यहाँ पे आता हूँ। अभी इसमें देखो अगर समझो ये लॉक है तो आपको क्या करना है, इस लॉक को ओपन करना है। ओपन करके इधर मैं लेफ्ट में लेता हूँ तो देखो अभी ये स्टेप क्या है थोड़ा छोटा हो गया, जैसे जैसे आगे जा रहा है ये स्टेप्स बड़ा हो रहा है ऐसे। सो अभी इसको मुझे क्या करना है, ये जो वाइट दिख रहा है ये थोड़ा ग्रे लग रहा है आपको, इसको थोड़ा राइट साइड में लेता हूँ तो ये वाइट हो जाएगा। सो ये समझ में आ रहा है आपको। सो इतना करने के बाद अभी इसको क्या है, इसका जो लाइन जो ब्लैक लाइन दिख रहा है इसको रिमूव करना है मुझे। इधर क्रॉस मार्क पे माउस राइट क्लिक करके सेट आउटलाइन कलर बोलो आप, तो देखो अभी ऐसे ये लाइन रिमूव हो गया। अभी अभी ये क्या है, स्टेप्स के साथ एक Outer Glow आपको लग रहा है। अगर आप चाहे तो इसमें आके इसका जो थिकनेस है और थोड़ा कम आप कर सकते हैं, यानी वो शार्प लगता है आपको। सो अभी इसी तरह क्या है और एक, एक मेथड भी है। सो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, इसको लेफ्ट में लेता हूँ। लेफ्ट में लेके इसी को आप क्या करो ऐसे राइट साइड में लेके माउस राइट क्लिक करके लेफ्ट क्लिक छोड़ देना, तो एक कॉपी बन गया अभी। सो इसको अभी मैं क्या करता हूँ, इधर शैडो टूल में आता हूँ। शैडो टूल में आके इसको क्लिक करके आप ड्रैग करो। ड्रैग करके यहाँ पे आपको क्या करना है, जो फेदरिंग डायरेक्शन करके है इसमें आके आपको आउटसाइड करना है, तो बाहर की तरफ आ जाएगा। और इसका जो कलर है ये ब्लैक है, अभी के लिए इसको वाइट कर लेता हूँ। वाइट करके इसका जो ओपेसिटी है इसको इंक्रीज कर लेता हूँ। अभी देखो इसका जो मोड है अभी नहीं दिख रहा है आपको, अभी ये मोड क्या है इसका मल्टीप्लाई है, इसको नॉर्मल कर लेता हूँ। तो देखो अभी ये ज़्यादा फोकस हो रहा है, इस फोकस को थोड़ा मुझे कम करना है, तो इधर इसका जो शैडो फेदरिंग है इसको एक टेन रखता हूँ। और इधर क्या है आपको ये फेदरिंग एजेस करके है, इसमें आता हूँ। इसमें आके आपको क्या करना है, इन्वर्स करके है इसको रखता हूँ। तो देखो अभी ऐसे शार्पनेस आ रहा है। अगर आप चाहे तो इसको और थोड़ा फेदर थोड़ा कम करके आप इसका यूज़ ले सकते हैं। अभी देखो ये कंप्लीट आपको ग्लो जैसा लग रहा है। इस तरह क्या है आप coreldraw में एक Outer Glow इफेक्ट को आप क्रिएट कर सकते हैं। अगर ये करते वक्त आपको कुछ डाउट्स वगैरह है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए और इस चैनल को subscribe करने के लिए आप लोगों का धन्यवाद।